Ant-Man and the Wasp में दिखाया गया ये कैंग और Loki Season फिनाले में दिखाया गया कैंग सेम है या अलग है जानते हैं आज की इस वीडियो में अब कैंग को हमने पहली बार Loki Season 1 फिनाले में देखा जहां उसी के वीरियंट हीयो रिमेंज के मौत के बाद काफी सारी न्यू टाइम लेंग्स एक्जिस्टन्स में आई एंड में एक डिफरेंट कैंग का वर्जन भी दिखा जो TVA को अफफरंट कंट्रोल कर रहा था बट इस नए एंटमेंट के ट्रेलर के बाद बहुत से फैंस सोच में पढ़ गये है कि वो कैंग जो TVA को कंट्रोल कर रहा था एंड ये कैंग जो हमें एंटमेंट के ट्रेलर म दिखे तो जाहिर सी बात है कि ये भी Cities का कोई विरेंट हो सकता है…. लेकिन अगर कैंक का कोई विरेंट अल्री टिवीए को कंट्रोल कर रहा है तो ये possible नहीं होना चाहिए कि उसका दूसरा कोई विरेंट एकजिस्टनस में हो क्योंकि अगर आपको याद हो तो hero remains ने ये बताया था कि उसके सभी variants एक दूसरे को मारने के लिए खुन के प्यासे थे और ऐसे ही सभी को मारने के बाद वो TVA को फॉर्म करता है मतलब कि TVA लोकी की season 1 में existence में है और उस पर Kang का variant रूल कर रहा है तो उसने already अपने बाखी versions को मार दिया होगा एज TV के मदद से Kang वो सारी timeline को prune कर देता है जिससे नए किसी Kang के बनने की possibility create होती है लेकिन एक possibility है कि ये Antman में दिखाएगया Kang लोकी सीरिस में दिखाएगया Kang का यंग का वर्जन हो सकता है जो इन सारे events के बाद TVA पर कंट्रोल पाता है क्योंकि लोकी सीजन 1 में काफे theories ये प्रूफ करती है कि TVA अभे भी quantum RAM में ही है और Antman में दिखाएगया Kang वो भी quantum RAM में ही अपना कबज़ा जमाय बैटा है जहां उसके पास अब पूरी के पूरी आर्मी भी है लेकिन कुछ reasons के वज़े से मुझे लगता है कि ये दोनो Kang completely difference है और ये variants है एक तो है time period दोनो events different time में take place करते हैं लोकी वाला event completely time के बाहर है और दूसरा event end game के कुछ सादो के बाद take place करता है और second है ये Kang के face के ओपर लगा हुआ scar ये scar ना ही hero remains के चाहरे पर और ना ही end में दिखे Kang के statue पर तो ये definitely Kang का कोई दूसरा variant है अब वो यहाँ कैसे आया और यहाँ quantum ram में क्या कर रहा है ये समझ लेते हैं अब जैसे हमें पता ही है कि Kang के सभी variants में लड़ाई होती है तो बैसे ही में भी एक लड़ाई TVA वाले Kang और इस नए वाले Kang के भीश हुई हो जिसमें ये Kang उसे लड़ते लड़ते quantum ram में गिर जाता है और बच जाता है और तब ही उस लड़ाई में उसके चैरे पर scar आता है जिसके वज़े से TVA existence में होने के बाउचुद भी Kang के दो variants एक्जिस्ट कर रहे है Ant-Man and the Wasp के trailer के इस scene में हम clearly किसी को quantum ram में crash होते देख सकते है और यहाँ पर कोई hooded figure उसे देख रहा है अब में भी यह Scott Lang, Casey, Janet, Hope और Hank Pym हो जो quantum ram में खीचे आने के बाद एक दुसरे से separate हो जाते है लेकिन हमें यह possibility भी ignore नहीं करनी चाहिए कि यह Kang की कोई battleship हो जो fight के बाद पहली बार यहाँ पर आकर बश जाती है और जो hooded figure यहाँ kneel down करके उसे देख रहा है वो Janet हो जो तब ही quantum ram में फसी थी क्योंकि अगर आप उसके पीछे के atmosphere और time vertex को जहां से देखोगे तो उसका color कुछ अलग है लेकिन जिस scene में Scott और Casey Lang है उसके पीछे का background और time vertex वो दोलो changed है मतलब ऐसा लगता है कि यहाँ सद्याबीच चुकी है यह ऐसा है जैसे कि यहाँ पर कोई बड़ा event हुआ हो जिसके वज़े से यहाँ सब कुछ तूटा-फूटा है और जिसके वज़े से वहाँ के लोग, Scott और किसी को देख कर उन्हें kind of arrest या मार में आये है अब kang यहाँ quantum ram में आने के बाद सबसे पहले अपने army create करता है ताकि वो अपने दूसरे variant पर हमला कर सके लेकिन वो तब तक quantum ram के बाहर नहीं जा सकता जब तक उसके पास heart of forever ना हो हाँ, वही object जिसे वो अपने ship को power करता है यह goal सा object जिसे kang अपने ship में लगाता है और जिससे उसकी ship को power मिलती है वो में भी उसके quantum ram में crash होती ही उससे separate हो जाता है और Janet के हाथ लगता है जिससे वो चुरा कर वापस अपने साथ अर्थ पर लेकि आती है अब अगर यह सब कुछ सच होता है तो यह theory यह भी explain करेगे कि क्यों Janet quantum ram से इतना डरती है और क्यों वो इतना चुप चुप कर रहती है अब आपको क्या लगता है क्या यह kang टीवे में दिखे kang का कोई variant है या फिर यह दोनों एक है और क्यों kang अब इभी quantum ram में है हमें comment box में ज़रू बता देना तो बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं आगली वीडियो में